पहले आदमी और औरत, आदम और हव्वा एक सुन्दर बाग में रहते थे, जो परमेश्वर ने उनके लिए बनाया था, पर शैतान एक धूर्थ सांप की तरह आया, और आदम और हव्वा की परिख्षा ली क्या परमेश्वर ने तुमको सही में कहा, इन पेड़ों के भलों को मत खाओ, सांप ने हव्वा से पूछा, केवल बीच वाले पेड़ से, हव्वा ने जवाब दिया, अगर हम इससे भलगाएं, तो हम मर जाएंगे तुम नहीं मरोगे, सांप ने कहा, यहाँ पर एक कारण है, कि क्यों परमेश्वर नहीं चाहते, कि तुम इस पेड़ से खाओ, अगर तुम खाओगे, तो तुम उसके जैसे बन जाओगे, जो वो जानता है, तुम भी जानोगे हववा ने फल खा लिया, उसने कुछ आदम को भी दिया, जो उसके साथ था, उसने भी इसे खाया और एक दम से उन्होंने वो जाना, जो उन्होंने पहले कभी नहीं जाना था एक बात जो वो जानते थे, वो ये कि वो नंगे थे उन्होंने अपने आपको ढखने के लिए पत्तों को जोड़ जोड़ कर सिल लिया उन्होंने पहले कभी भी डर और शर्म को महसूस नहीं किया था इसलिए वो जानते थे कि कुछ खलत हुआ है आदम, हववा परमिश्वर ने आवास दी हम चिप रहे हैं आदम ने कहा हम नंगे हैं तुम इसलिए ये जानते हो क्योंकि तुमने उस बेड़ से खा लिया है परमिश्वर ने कहरी सास लिए और हववा ने साम को दोश दिया परमिश्वर ने कहा साम, तू बेट के बल चलेगा एक स्त्री का पुत्र तुछे हराएगा हव्वा संतान पैदा करना कठिन होगा आदम अन उगाना मुश्किल होगा तब परमेश्वर ने आदम और हव्वा के लिए कपड़े बनाए और उन्हें बाग से बाहर भेज दिया उसने एक ज्वाला में तलवार के साथ वापस ना आ सके